दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। केजरीवाल के हौसले हुए पस्त और वो दिन दूर नहीं है कि केजरीवाल अब नहीं भाग पाएगा, अब नहीं छिप पाएगा। अब केजरीवाल को जाना ही होगा। कहां जाना होगा समझ लीजिए, तिहाड़। तिहाड़ बुला रहा है। आदमी वहीं जाता है जहां का खमीर हो। इनके साथी सब वहीं हैं, जैन साहब, संजय सिंह सिसोदिया और अब केजरीवाल भी होंगे। एक और आप पार्टी की संस्थापक महिला जो सिसोदिया जी की बेहद खास थी और संजय सिंह की आप पार्टी में जिन्होंने, वो भी जेल में है। अब इनका चीफ मिनिस्टरशिप जाना निश्चित तौर पे है, ये जेल जाएंगे। इस घोटाले में, शराब घोटाले में इन्वॉल्व एक महिला के कविता को भी अरेस्ट कर लिया गया है। अब सिर्फ केजरीवाल के आज बहुत बड़ा झटका लगा केजरीवाल को। क्या झटका लगा? किसी तरह से ये बच रहे थे, अदालत के सामने नहीं जाना चाह रहे थे, तो बचते। आप इन्होंने क्या किया था कि जो लोअर कोर्ट में मजिस्ट्रेट के अदालत में इनको बुलाया गया था उस पे नहीं जा रहे थे। इसके लिए ना जाने के लिए इन्होंने सेशन कोर्ट में ट्रायल किया था। सेशन कोर्ट में एप्लीकेशन दी, ऑलरेडी लोअर कोर्ट में दो मुकदमे इनके ऊपर दायर हो गए थे। ये सम्मन पे सम्मन पे जा नहीं रहे थे, तो इनका जो केस हुआ कल और एक आज, दो सुनवाई उसमें हुई। कल वाली सुनवाई आप बाकायदे की जज साहब ने राहुल एवेन्यू कोर्ट में बाकायदे राकेश सयाल जी ने और राकेश सेशन जज राकेश सयाल जी ने आज भी सुनी। उसके बाद डिसीजन क्या दिया है, बहुत तगड़ा झटका इनको लगा है। याचिका खारिज कर दी गई और याचिका खारिज करने के बाद ये भी कह दिया गया हर हाल में कल आप 16 मार्च को लोअर कोर्ट में मजिस्ट्रेट की अदालत में A C M M, A C M M की अदालत में एडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की अदालत दिव्या मल्होत्रा की कोर्ट में आप वहां जाएंगे। और जो उनके उन्होंने जो बुलाया था 16 मार्च को ए सी एम एम कोर्ट ने, उसके लिए आप जो सम्मन पे जो रोक लगाने के लिए इनकार कर दिया, बहुत बड़ी बेइज्जती हुई है। आज आपको बता रहे हैं 14 मार्च गुरुवार को, 15 मार्च आज शुक्रवार को लंबी सुनवाई हुई। सुनवाई में राकेश सयाल जी ने कहा कार्रवाई पर स्टे खारिज किया जाता है, लेकिन अगर वो उपस्थित से छूट चाहते हैं तो ट्रायल कोर्ट में अपील कर सकते हैं, ट्रायल कोर्ट पे अपील कर सकते हैं, ये भी उन्होंने रास्ता दे दिया। कल आपको बता रहे हैं केजरीवाल को जाना ही होगा। हो सकता है केजरीवाल या कुछ लोग इतने बेशर्म होते हैं जो आप समझ लीजिए, जब आपको एक चीज़ बता दें, जब चोर होता है वो चोर जो होता है हमेशा चोरी से होता है, वो डरता है, वो जाता नहीं है सामने। एक लड़का अगर नकल कर लेता है या मोहल्ले से कोई चोरी कर लेता है तो मोहल्ले में आता नहीं है, जिसके यहाँ चोरी की उसके सामने नहीं आता है, चूँकि पकड़ जाएगा उधर से निकलेगा नहीं। यही पोजीशन है, आप समझ लीजिए कि जो गलत आदमी होता है वो सामना करने से डरता है। अब केजरीवाल खुद कहते थे इसी रामलीला मैदान में जब आप पार्टी का जब आपसे पहले अन्ना का धरना प्रदर्शन चल रहा था, तब ये कहते थे लोग पता नहीं क्यों सीबीआई के उसमें नहीं जाते, जाना चाहिए है, सीबीआई को तो डायरेक्ट ऐसे लोगों को अरेस्ट कर लेना चाहिए, मारते हुए ले जाना चाहिए, ये कहते थे। दूसरी आपको बताना है कि आज जो सबसे बड़ी बात रही वो ये रही, कोर्ट में, राउज एवेन्यू कोर्ट में दो कंप्लेंट फाइल हुई थी, दोनों का आज फैसला हो गया। आज एक चीज़ और है, आज सब लोग हंस के ये कह रहे थे मुद्दई सुस्त गवाह चुस्त। इन्होंने वहां पर ये कहा कि उनके वकील ने, जो इनके वकील थे मिस्टर गुप्ता ने और राजीव जी ने, उन्होंने ये कहा, रमेश गुप्ता और राजीव जी ने, कि ये एक लोक सेवक है और दूसरे एक लोक सेवक है, लोक सेवक है और इसको किस हैसियत से बुलाया गया है, गवाह के रूप में बुलाया गया है या फिर एक मतलब दोषी के रूप में बुलाया गया है या एक पार्टी के रूप में, एक चीफ मिनिस्टर के रूप में या कोऑर्डिनेटर के रूप में, किस रूप में बुलाया गया है, ये बात इन्होंने वहाँ पर कही। अब वहाँ लोग इसके बाद आपको बताना है कि पार्टी में क्या पोजीशन है। आज पार्टी में सब लोग ये कह रहे हैं कि गवाह सुस्त, मुद्दई सुस्त, गवाह चुस्त, मुद्दई सुस्त गवाह सुस्त, अब तिहाड़ का, अब तिहाड़ का होगा बर्दस्त, अब तिहाड़ का होगा बरहस्त, शराब घोटाले में, शराब घोटाले का आरोपी पस्त, शराब घोटाले का आरोपी परस पस्त, अब गवाह होगा तिहाड़ में मस्त। अब आपको बतलाना है कि आज जो पोजीशन रही, फैसला पहले आज लंच से पहले फैसला सेव कर लिया था राकेश सियाल जी ने, जो उसमें राउज एवेन्यू कोर्ट के जो जज जज हैं उन्होंने सेव कर लिया था। और लंच के बाद जब फैसला सुनाया तो उन्होंने ये भी कह दिया कि हर सूरत में एसीएम दिव्या मल्होत्रा जी की कोर्ट में कल ये हाजिर हों। इन सब के बाद आपको बता रहे हैं कि एसपी राजू ने आज कहा वहाँ पर कि ये तर्कहीन वो डिसीजन कर रहे हैं, ये सॉरी ये तर्कहीन जो है आर्गूमेंट कर रहे हैं इनके वकील गुप्ता जी, और ये इनके टोटल जो आर्गूमेंट है वो तर्कहीन है। एसपी राजू ने जांच अधिकारी के सामने पेश होकर के ये भी कहा कि जो भी फैसला होगा हम सब लोग मानेंगे, मगर ये जो ये कह रहे हैं कि गवाह या संयोजक या सीएम या जांच जरूरी, तो उस समय जब ये इन्होंने कहा, ये इन्होंने वकील ने कि किस हैसियत से बुलाया गया, तो राजू ने एसपी जो सॉलिसिटर के जो सॉलिसि असिस्टेंट सॉलिसिटर राजू जी ने उस समय उनसे कहा कि देखिए जांच जरूरी है और जांच में के बाद ये निर्णय होगा कि ये आरोपी हैं या ये, ये गवाह के रूप में है या सीएम के रूप में है या कोऑर्डिनेटर के रूप में है, ये जांच के बाद होगा। जब ये बात कोर्ट में उन्होंने कही, राजू ने, असिस्टेंट सॉलिसिटर ने, तो एकदम से कोर्ट सन्न रह गया। अपोजिट साइड के एडवोकेट के पास भी इसका कोई भी जवाब नहीं था। इसके अलावा आज, आज जो सबसे बड़ी बात रही है वो ये रही है कि Arvind kejriwal जी को के जो एडवोकेट राजीव मोहन और रमेश गुप्ता जी ने आज ये भी कहा कि ये मामला जो है, ये साहब संबंध जो है, ये, ये कैसे ये कर रहे हैं, चूँकि किसी व्यक्ति के नाम नहीं, किसी उसके नाम नहीं, और ये कैसे सीएम एक लोक सेवक है, इन्होंने कहा सीएम एक लोक सेवक है। तो एडिशनल सॉलिसिटर जनरल राजू ने कहा कि देखिए सम्मन पर्सनल कैपेसिटी पे दिया गया। जब ये कहा तो एकदम से कोर्ट सन्न हो गई और अपो इनके वकील केजरीवाल जी के राजीव मोहन और रमेश गुप्ता एकदम से साइलेंट हो गए। जो ही उन्होंने राजू जी ने जवाब दिया कि पर्सनल कैपेसिटी पे किया गया है और रिकॉर्ड में ये साफ है, असिस्टेंट सॉलिसिटर राजू जी ने कहा रिकॉर्ड में साफ है कि मामला तब दर्ज किया गया है जब वो सीएम थे और जब वो सीएम थे। आज एक चीज़ और साफ हो गई कि बहुत स्पष्ट तौर पे सीएम के तौर पे जिसको सेफ होना चाहिए थे कि मैं मुख्यमंत्री हूँ, ये सीएम के दौरान हुआ है और रिकॉर्ड में बहुत साफ है कि सीएम थे, इसलिए सीएम पे ये डायरेक्ट मुकदमा है। ये भी आज क्लियर हो गई। अब ये केजरीवाल का तर्क ये भी नहीं रहा है। इनके जो मेन साथी थे इस पूरे उसमें 100 करोड़ के घोटाले में शराब माफिया, शराब लिक्वर उस पर के कविता की अरेस्टिंग हो गई है। और आपको बता रहे रमेश गुप्ता ने आज ये भी कहा कि हम 2 दिन पहले इसलिए आए हैं, जब उनसे कहा गया कि आप 2 दिन पहले क्यों आए, पहले आप आ जाते कोर्ट में, जब वहाँ पेश होना, इसलिए शायद तारीख बढ़ जाए तो ये हो जाए कि आज की जगह परसों सुनवाई होगी, नरसों सुनवाई होगी, तो वहाँ जाना ना पड़े, इसलिए ये लोअर कोर्ट से सेशन में गए।
जब ये बात कही गई तो रमेश गुप्ता ने कहा इसीलिए हम दो दिन पहले आए हैं, इसलिए आए हैं क्योंकि हमें पता था कि दूसरी शिकायत भी दर्ज की जाएगी, हम दूसरी शिकायत का इंतज़ार कर रहे थे, इसलिए हम पहले आ गए। ये जब आर्गूमेंट किया तो भी अदालत बिल्कुल सन्न पड़ गई, पता नहीं किस तरह की बहस कर रहे हैं। तिहाड़ में एक बात, उस, वहाँ कोर्ट में एक बात और कही रमेश गुप्ता ने, जिसकी बहुत हंसी हुई पूरे देश में, आज पूरे दिल्ली में लोग हंस रहे हैं कि हमारा आदमी इतना आम आदमी है, इतना साधारण आदमी है कि वो पैंट के ऊपर शर्ट पहनता है, मतलब शर्ट को भी अंदर नहीं करता है, सिंपल जो है चप्पल पहनता है, कभी कोट नहीं पहनता है। जबकि कोर्ट में इनकी रोज़ाना पूरे जाड़े भर तस्वीर आती है, नीला कोट, कई कोट है, ये जूते पहनते हैं। अधिकतर जब भी किसी कार्यक्रम में जाते हैं तो इनके जूते ताकने के लिए रहता है, चूँकि महंगे जूते होते हैं। एक बार इनका जूता का एक खो गया था, एक कहीं उधर किसी के पैर के झटके चला गया था तो उसको दंडित किया गया था। और ये जूते वगैरह सब पहनते, ये सब बातें जब उन्होंने कही तो लोग हंस रहे हैं पूरे दिल्ली में ये बात है। आज आपको जो सबसे बड़ी बात बता रहे हैं, पूरे तेलंगाना में खुशी के का, बनाई जा रही है कि ये आदमी जेल चला जाए, किंग पिन के कविता जेल चली गई और उसके पिताजी हार गए, घर वाले हार गए, बीआरएस सरकार सिर्फ इनकी वजह से गई और अगला वहाँ गया नहीं तेलंगाना में चुनाव लड़ने, सब जगह लड़ा, अगला तेलंगाना में गया नहीं केजरीवाल, चूंकि जान रहा था वहाँ पर कहीं हादसा ना हो जाए, जैसे यहाँ पे हादसा हो गया था जब से मफलर पहनने लगे थे। तो वह सबसे ज़्यादा तेलंगाना के लोग खिसियाए हुए हैं कि चुनाव दौरान नहीं आए, अगर ये शख्स आ गया तो इससे हिसाब चुकता करें। दूसरी आप पार्टी में खुशी का माहौल है, पूरी यूपी की आप में आप सुन ले खुशी है कि अच्छा हुआ, सभी कह रहे हैं जल्दी ये जाए तो पार्टी बच जाए। पूरे पंजाब में खुशी है कि इस व्यक्ति ने Congress से कैसे समझौता कर लिया जबकि हम लोगों ने नहीं किया। पूरे यूपी के उसमें, और आपको बता दें दिल्ली की आप पार्टी में भी अंदर अंदर खुशी है। सब लोग ये कहना है कि ये जल्दी से जेल जाएं, वहाँ जाएं, ये रास्ता खाली करें, पार्टी बचे ताकि पार्टी में नए लोगों को मौका मिले। और इनकी अब एक चीज़ और है, केजरीवाल के यहाँ चर्चा चल गई है कि इनकी वाइफ के लिए, इनकी वाइफ के लिए कुल मिला करके हम आपको बता रहे हैं केजरीवाल का ये आखिरी दिन है। शायद केजरीवाल का कल नहीं गए तो इसके बाद अरेस्टिंग होगी, ये नोट कर लीजिए। दूसरी आज इन्होंने जो शर्ट वाली बात कही है उसमें एक चीज़ और निकल के आई, दिल्ली का जो रंगा बिल्ला था, दो बलात्कारी, ये पैंट के ऊपर ही शर्ट पहनते थे। जो दाऊद है पाकिस्तान में है, वो पैंट के ऊपर शर्ट पहनता है। और जितने भी बड़े लोग हैं, एक नटवर लाल था वो भी पैंट के ऊपर शर्ट पहनता था, हाजी मुस्तान और बखिया वगैरह भी पैंट के ऊपर शर्ट पहनते। मोस्टली जो वैसे गुंडे टाइप के लोग होते हैं। दूसरी बात है, कहना नहीं चाहिए, जो पुलिस के मुखबिर होते हैं हमेशा पैंट के ऊपर शर्ट पहनेंगे, ये एक रिकॉर्ड है, पैंट के ऊपर शर्ट पहन करके मुखबिर चलेगा।
तो ये पोजीशन है। कुछ एरिए ऐसे होते हैं जहाँ पे लोग दलाल टाइप के लोग होते हैं, दलाल भी मोस्टली पैंट के ऊपर से। आप आप पार्टी के कार्यकर्ता कह रहे हैं कि पैंट भी मेरी उतर गई, शर्ट भी चली गई, दिल्ली को इसने दिल्ली आम पार्टी को नंगा कर दिया, पैंट भी उतर गई, शर्ट भी उतर गई। सब लोग कह रहे हैं इन्हीं को बाहर करो, अगर ये जेल चले जाएंगे तो आप पार्टी बच जाएगी और पैंट शर्ट पहन के दोबारा खड़ी हो सकती है। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।